सत संग से सोधी आवे नहीं जीव चोरासिम जावे सत संग से सोधी आवे नहीं जीव चोरासिम जावे अब मेटो हो द्वे सोर राग हो राग या उमर वा तेरी जाली अब मेटो हो द्वे सोर राग हो राग या उमर वा तेरी जाली अर यहां इस सब को बचाएंगे जो जो नाम ले रहे हैं अब तारे सामने दिखा दूगा कितने रक्षा कर रहे हैं परमात्मा पल-पल में कर रहे हैं ऐसे इसी दुर घटना सुनाते हैं बच्चे ऐसे इसी प्रिष्टिशियों परमात्मा मदद करते हैं अब परते के साथ कर रहा है वो पिछले जनम के थे अब ताजी और बना जी हमने अब इन से भी साथ होगा बगवान इनके परतिफल भी आपको देना सुन कर देगा तो परलाद कच्चा पका था परलाद के पिता ने बच्पन से तो भगवान की भक्ती करता था लेकिन विश्णों का पुस्ट जैसे भी सुना गयान किसी रिशी इचे नारत जी न उसको गर्ब में सिख्षय दे दी थी जो गर्ब में था माक है उसकी आधार से विश्णों जी का पुजारी बन गया और विश्णों का दुस्मन अरनेक्सिपू उसका पिता उसने बिर मा की बक्ती करके सक्ति प्राफ्ट कर लिए थोड़ी बहुत सिद्धी से दी उस अलदे की गांट से पंसारी बन गया कि मैं ही खुदा हूँ सुबह मरू ना स्याम मरू आशिरव ले लिया और सुसे बरूना पक्सी से बरू हमर मान लिया अपने आपको इस कारण से उसने अपने बेटे से कह दिया कि विश्णों का नाम नहीं लेगा बगवान की बक्ती नहीं करेगा अब वो कुछ उसको क्या किया कि एक संड़ा और मुर्का नाम के दो बाई थे ब्राम बन था अरनेक शपू तो प्रलाद को उनके पास बेज़ा कि तुम इनको पढ़ाओ और मेरे को भगवान इसके अंदर दचाओ तो उसमें प्रलाद कच्छा पक्कासा हो रहा था कि भी हो सकता ये भी हो सकता रोज देखो एक जूठने सो बार सुन ले तो वा सची सी बन जा रहती है इसी सथी थी में परमातमान उसको फिर दर्ड तकरना था वो बिल्ली रो रही थी और कुमारी भी रो रही थी और परलाद उसी रस्ते से अपने गुरू उस पाठ सालम जा रहा था संडा मुरका वाली पाठ सालम जब माई रो रही थी बिल्ली का तुसन नहीं जान दिया क्यों रो रही है उसको मारी से पूछा के माई यू रो रही है उसको पता थाराजा का लड़का है बताओंगी के माहराज मेरे से गलती बन गई और इस बिल्ली के बच्चे अंधिरे में और किसी मठके में चले गए कच्चे में अब इसमें आग भेंकर लग गई है आग चल पड़ी है पहले कहते हैं ये जो आवा था एक महिने में उपक्या करता था और फिर क्या हुआ तो उसे ने बताए क्यों है कि मिन्यत अक्तिक को छेड़ी ने सकता है इतनी अगन होती है इसमें तो माई उस परलाद ने पूछा फिर आप कैसे रख्षा करोगे कि भगवान करेगा अब मुनस नहीं कर सकता अब जीव नहीं रख्षा कर सकता अब तो राजा भी नहीं कर सकता राजा मान ले फथेनिकों को बुला कर मठके तो बुझा सका है मुटके निकाल सका लेकिन वो तो मर लेंगे इतने एक का जल्मा मर जांगे वो बिचारे तो भगवान ही बचा सकता है क्या माई भगवान भगवान मिश्णू जिस भी भगवान है यानि क्या माई भगवान है इतना तक ताकत तुम रहे को वहां भी रख्षा कर देता है कहां बेटा हां माराज परमात्मा इसलिए कहते है कहने लिगा माई जब तुम ये आवा तुमारा पक जावे तुझने प परलाद ने कहा कि जब तुम्हारा ये आवा पक जावा है, ये किलन, मटके पकान का बठा, उसको आवा बोलते हैं, पुजा, आवा, तो जब ये पक जावा तो मुझे बुलाना, उसके बाद इसको खोलना, और ये थी ये बच्चा जीवित पागे, तो मैं भी इस बगवान क फ़ोग्रका मानूगा, ये इस किसी की भी, और नहीं तो माई, खबरदाराज के बाद तुने राम का नाम यह पर लेखने, मेरे पता का नाम लेखने, इसके रंग ते डिग सा थोड़ा सा, तुझे बालूम नहीं मेरे पता को पता लग जा तो जान से मरवा देगा, तो अगले ही दिन ऐसी ठंडी हवा चलाई उद लिला थी दाता कि तीन दिन के अंदर पहले एक महिने में पकता था चालिस दिन में एक तीन दिन में आवा पक के तियार हो गया और आग बुजगी कती ठंडी होगी अब राजा के लड़के काजिश था जब परलाद आया पाट साला में जाने के लिए कहा महराज आज आवा मालक की दिया से तीन दिन में पक गया आज हम इसको खोलेंगे परलाद वहीं बैठ गया अग खोलो वो निकाला एक मटके में जिसम वो बच्चे थे उसके अगने की आ तो उस दिन से परलाद को डड़ विश्वास हो गया कि सच मुच भगवान ही कर सकता था मेरा पिता यहां कोई का कोई रोल नहीं था तो बेसक राजा है और बेसक यह भगवान कहता है तो उसके बाद सांडा मुरका को भी उसने कह दिया था कि गुरुदेव आप गल्ट गा पावगा अपना कियारे भोगएगा अपना कियारे भोगएगा अपना कियारे मन तू पावगा अपना कियारे भोगएगा अपना कियारे परलाद पैज परवान करी है दर नर सिंग अवतारे परलाद पैज परवान करी थी दर नर सिंग अवतारे दीन दयाल दयाकर उतरे एरना कुस उदर विदारे मन तूपावे गया पना कियारे भोगे गया पना कियारे गरीबदा साहिब जी को परमात्मा कबीर जी मिले थे गाउं छुडानी जिला जुजर हरियाना में ये किसान थे जाट थे खितों में बहुत बड़े लेंड लोरड थे पंदरा सोला सो एकड़ जमीन थी और वहाँ अपने ही खितों में पाली गए वे थे गवें चला रहे थे वहाँ सत्लोक से परमात्मा अपने विधान अनुसार कबीर जी जिंदा महात्मा के रूप में आके उत्रे थे वहाँ कमारी गायों का दूद पिया था दात्ता ने कबीर भगवान ने अपने आशिरवाद से कमारी गायों ने दूद दिया बचिया ने और वो पिया था, वहां का दूद नहीं पिया था फिर गरीबदास जी को पर्थम मंतर दे का सत लोग लेकर गए थे सारा कुछ दिखा का गरीबदास जी को वहापे छोड़ा था पुरे ग्यान योग से प्रिपूरन कर दिया था तब उसने कहा था कि परलाद पैज पर्वान करी परलाद ने जो द्रड़ता कर ली थी पर्तिगे कर ली थी कि मैं भगवान की बखती करूँगा एरनिक्सुपूगी नहीं करूँगा बाप तो है लेकिन भगवान नहीं है कहते हैं उसकी जो पैज थी परतिग्या थी उसको परवान करना यानि उसको सहरेच डाया उसकी रक्षा की उसको सफल बनाया और दीन दयाल कभीर भगवान दया कर उतरे वहां से अवतरित हुए उपर सत लोग से और रनक उदर विदारे अपने आत्मों ये है तत्वग्यान अब धीरे आपके कत्ती देखो वो जूठा फैट हो रहा था वो तो नकली पैंट था अब ये रेग मार लगा रहा दास साथ में और ये असली पैंट ही बोवगा अपने अब ये कभी ने उतरेगा ये फैड़ भी ना होता फिर सदा एक साय रहेगा झाल कर दो